हिंडलको का मुनाफा सालाना आधार पर हुआ आधा। ब्रोकरेज फर्मों से जाने स्टॉक को खरीदे या बेचे। हिंडलको पर जेफरीज ने खरीदारी की रेटिंग देकर इसके शेयर का लक्ष्य पाँच सौ पचहत्तर रुपये प्रति शेयर तय किया है। ब्रोकरेज के मुताबिक सालाना आधार पर क्यू एक एबिटडा में बत्तीस परसेंट की गिरावट आई, लेकिन तिमाही आधार पर छह परसेंट की वृद्धि हुई। लगातार दूसरी तिमाही में नोवेलिस के एबिटडा में तिमाही आधार पर सुधार हुआ। Hindalco Industries लिमिटेड को वित्त वर्ष 2024 की पहली तिमाही में 600 करोड़ रुपए का मुनाफा हुआ, जबकि इसके 588 करोड़ रुपए रहने का अनुमान था। जबकि वित्त वर्ष 23 की पहली तिमाही में कंपनी का मुनाफा 1448 करोड़ रुपए रहा था। हिंडाल्को की आय पहली तिमाही के दौरान 19,904 करोड़ रुपए रही, जिसके 16,948 करोड़ रुपए रहने का अनुमान था। जबकि वित्त वर्ष 23 की पहली तिमाही में कंपनी की आय 19,518 करोड़ रुपए रही थी। कंपनी के रिजल्ट के बाद स्टॉक पर अपनी रणनीति बताते हुए जेफरीज और सीएलएसए ने इस पर बुलिश नजरिया अपनाया है, जबकि मैक्वायरी ने इस पर आउटपरफॉर्म रेटिंग दी है। Brokerages on Hindalco. Jefferies on Hindalco. Jefferies ने हिंडाल्को पर खरीदारी की रेटिंग दी है। इसके शेयर का लक्ष्य पाँच सौ पचहत्तर रुपये प्रति शेयर तय किया है। उनका कहना है कि क्यू एक एबिटडा में सालाना आधार पर 32 परसेंट की गिरावट आई, लेकिन तिमाही आधार पर 6 परसेंट की वृद्धि हुई, जो कि अनुमान से 12 परसेंट अधिक रहा। लगातार दूसरी तिमाही में नोवेलिस के एबिटडा में तिमाही आधार पर सुधार हुआ। उनका मानना है कि आगे एल्यूमीनियम मार्जिन बरकरार रहनी चाहिए, क्योंकि एलएमई की घटी हुई कीमतों से कोयले की कीमत घटने की भरपाई हो जाएगी। C L S A on Hindalco. C L S A ने हिंडाल्को पर खरीदारी की रेटिंग दी है। इसके शेयर का लक्ष्य पाँच सौ तीस रुपये प्रति शेयर तय किया है। उनका कहना है कि पहली तिमाही में एबिटडा बड़े पैमाने पर उम्मीद के मुताबिक रहा है। वर्किंग कैपिटल सीजन वृद्धि के कारण डेट में वृद्धि हुई है। इस दौरान इंटीग्रेटेड एल्यूमीनियम एबिटडा टी में गिरावट आई, क्योंकि लागत घटने से कम कीमत की आंशिक भरपाई हुई। कंपनी को उम्मीद है कि कोल मिक्स सामान्य होने से तिमाही आधार पर क्यू दो एफ वाई चौबीस में लागत में तीन परसेंट की और गिरावट आएगी। कैप्टिव ब्लॉकों के चालू होने से लागत में संरचनात्मक रूप से कमी आएगी। मैक्वरी ऑन हिंडलको। मैक्वायरी ने हिंडाल्को पर आउटपरफॉर्म रेटिंग दी है। इसके शेयर का लक्ष्य पाँच सौ सोलह रुपये प्रति शेयर तय किया है। उनका कहना है कि क्यू एक एफ वाई चौबीस एबिटडा अनुमान से अच्छा रहा। कॉपर ने सरप्राइज किया, जबकि एल्यूमीनियम एबिटडा मोटे तौर पर उम्मीद के अनुसार रहा। कॉपर एबिटडा से आगे रहा। डाउनस्ट्रीम सेगमेंट के बेहतर प्रदर्शन से एल्यूमीनियम एबिटडा के अच्छे प्रदर्शन को मदद मिली।